नमस्कार दोस्तों, आज हम सॉल्व करने वाले हैं CGPSC PRE का क्वेश्चन पेपर फर्स्ट का जीएस पे, पेपर। इसका मॉडल उत्तर सहित सारे क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे। तो आज चलिए देखते हैं, जैसे आयोग ने जिस प्रकार मॉडल आंसर लिया है वो क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन दिया है कि धावन सोडा का रासायनिक नाम क्या है? तो सभी जानते हैं दोस्तों, धावन सोडा का रासायनिक नाम हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन ए सोडियम कार्बोनेट। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने कहा भारत भारतीयों के लिए है? तो यह वाक्य दयानंद सरस्वती जी ने कहा था, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। तीसरा प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और नीचे दिए गए सही विकल्प को चुनें। तो पहला है, प्लास्टिक कचरे से प्राप्त ईंधन की ऑक्टेन रेटिंग कम होती है, जो कि पूर्णतः गलत है। ऑक्टेन संख्या जितनी कम होगी, विस्फोट के बिना संपीड़न झेलने की ईंधन की क्षमता उतनी ही अधिक होगी, यह कथन भी गलत सिद्ध होता है। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, कथन एक और कथन दो सही नहीं है। प्रश्न चार को देखते हैं। प्रश्न चार में कहा गया है, भारतीय संविधान में से कौन सा अनुच्छेद वार्षिक वित्तीय विवरण से संबंधित है? तो इस प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन सी, अनुच्छेद 112। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर वास्तुकला की वेसर शैली का उदाहरण है? तो इस प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन ए, होयसलेश्वर मंदिर। छठवां प्रश्न है, संघ और उसके अधिकार क्षेत्र के संबंध में निम्नलिखित कथन पर विचार करें। तो पहला कथन दिया गया है, भारत 28 राज्य और 8 संघ शासित प्रदेशों से बना है, जो कि बिल्कुल सही है। अगला कथन है, भारत राज्यों का एक संघ है जो एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष संसदीय व्यवस्था की साकार वाला लोकतांत्रिक गणराज्य है। यह कथन भी सही है। इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी। सातवां प्रश्न है, एयर इंडिया के माइक्रोसॉफ्ट की एजूर ओपन एआई सेवा द्वारा शक्ति प्राप्त जनरेटिव एआई आभासी एजेंट का नाम क्या है? ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है महाराजा।
प्रश्न आठ, स्कर्वी एक बीमारी है जो खाली स्थान की कमी से होती है। तो इस प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन सी, विटामिन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा आधुनिक भारतीय इतिहास में घटनाओं के सही कालानुक्रमिक क्रम को इंगित करता है? तो इस प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन सी, सबसे पहले मार्ले मिंटो सुधार उन्नीस सौ नौ, जलियांवाला बाग, फिर उसके बाद गांधी इरविन समझौता, फिर अगस्त प्रस्ताव हुआ था। आते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न दस यहाँ पर बताया गया है, जमीन से वायुमंडल के शीर्ष तक हवा के एक स्तंभ में ओजोन की मोटाई को डॉब्सन इकाई, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर होगा, डॉब्सन इकाई कहते हैं। प्रश्न ग्यारह है, कैबिनेट सचिवालय के संबंध में निम्नलिखित कथन पर विचार करें। यहाँ पर पहला कथन दिया गया है, कैबिनेट सचिवालय प्रत्यक्षतः भारत के उपराष्ट्रपति के अधीन कार्य करता है, जो कि ये कथन गलत होता है। दूसरा कथन है, सचिवालय का प्रशासनिक प्रमुख कैबिनेट सचिव है, जो लोक सेवा मंडल का पदेन अध्यक्ष भी होता है। इस कथन सही है। तो हमारा पहला कथन गलत और दूसरा कथन सही। तो यहाँ पर पूछा गया है कौन सा कथन सत्य है। हमारा दूसरा कथन केवल सत्य है, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न बारह, भौतिकी में नोबेल पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, भौतिकी में प्रायोगिक विधियां जो पदार्थ में इलेक्ट्रॉन गतिशीलता के अध्ययन के लिए प्रकाश की ऑटो सेकेंड कंपन उत्पन्न करती है। इस क्षेत्र में भौतिकी का नोबल नोबेल पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया है। प्रश्न तेरह यहाँ पर बताया गया है, रॉलेट सत्याग्रह के बारे में निम्नलिखित कथन पर विचार करें। पहला कथन दिया गया है, रॉलेट सत्याग्रह ब्रिटिश सरकार के खिलाफ पहला अखिल भारतीय संघर्ष साबित हुआ, हालांकि यह काफ़ी हद तक शहरों तक ही सीमित था। पहला कथन सही है। दूसरा कथन पढ़ते हैं, रॉलेट एक्ट ने अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जैसे मौलिक अधिकारों पर अंकुश लगाया और पुलिस की शक्तियों को मजबूत किया। यह कथन भी सही है। तो हमारा इस प्रश्न का आंसर है ऑप्शन ए, कथन एक और कथन दो दोनों सही है।
प्रश्न चौदह की ओर हम बढ़ते हैं। साथ ही इंडिया जीएस के बारे में ये अगला प्रश्न है। प्रश्न चौदह कहता है कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय में सरकार का मुख्य विधिक सलाहकार और इसका प्राथमिक अधिवक्ता कौन होता है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा महान्यायवादी या महान्याय अभिकर्ता, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर <coughs> हो जाएगा। पंद्रह, इसरो द्वारा हाल ही में किए गए एक्सपोसैट के बारे में निम्नलिखित कथन पर विचार करें। पहला कथन है, यह चरम स्थिति में धमा चमकदार खगोलीय एक्सरे स्रोत का विमीय गतियों का अध्ययन करने वाला भारत का समर्पित पोलरीमेट्री मिशन है। यह पहला कथन सही है। दूसरा कथन, अंतरिक्ष यान पृथ्वी की निचली कक्षा में दो वैज्ञानिक पेलोड ले जाएगा, यह भी सही है। प्रश्न पंद्रह का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, कथन एक और दो दोनों सही है। सोलह प्रश्न है, हिमालय की सबसे बाहरी श्रृंखला को क्या कहा जाता है? Option A Shivalik. Bharat की बारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? ऑप्शन सी 2012-17। संगीत श्रेणी में किस भारतीय शहर को यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क से जोड़ा गया? Option C Gwalior answer इसका हो जाएगा। प्रश्न उन्नीस है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के बारे में निम्नलिखित कौन से कथन सही है? पहला, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन अठारह सौ पचासी में हुआ था, जो कि दूसरा कथन सही है। दूसरा कथन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी थे, यह भी सही है। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, एक और दो दोनों सही हैं। प्रश्न बीस कहता है, अर्थशास्त्र में 2023 स्वेरिजिस रिक्सबैंक्स पुरस्कार नोबेल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? इस प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन बी क्लाउडिया गोल्डिन। प्रश्न 21, माजुली विश्व का सबसे बड़ा आबाद नदी द्वीप है जिसका निर्माण किसके द्वारा हुआ है? ऑप्शन सी ब्रह्मपुत्र नदी के द्वारा। प्रश्न 22 है, निम्नलिखित में से कौन सी नास्तिक विचारधारा है? ऑप्शन डी बौद्ध इसका सही उत्तर हो जाएगा। ये जो मैं आंसर बता रहा हूँ ये CGPSC के द्वारा लिया गया मॉडल आंसर के ही जैसे हैं। इसमें अगर कोई सा भी आपत्ति लगता है दोस्तों तो बिल्कुल अभी आपत्ति आप दर्ज कराइए। जैसे जैसे हमें <coughs> मिलते जाएगा कोई सा भी प्रश्न का हम उसके बारे में बिल्कुल बताएंगे। अगला प्रश्न है, व्यक्तिगत प्रयोज्य आय एक है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी पीडीआई बराबर व्यक्तिगत आय माइनस व्यक्तिगत कर भुगतान माइनस गैर कर भुगतान। प्रश्न <coughs> चौबीस का देखते हैं, भारत का संविधान को लागू हुआ है ऑप्शन बी 26 जनवरी 1950। प्रश्न 25, काट कर जलाने वाली कृषि जिसे आमतौर पर झूम कृषि कहा जाता है, यह कृषि भारत के किस क्षेत्र में होते हैं, यह पूछा गया है। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, उत्तर पूर्वी राज्यों में प्रचलित है झूम खेती। प्रश्न 26 करंट अफेयर्स से पूछा गया है, फातिमा बीवी जिनका हाल ही में निधन हो गया वह भारत की पहली महिला है, इस महिला के बारे में पूछा गया है। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, सर्वोच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश थी जिनका भी हाल ही में निधन हुआ है। <coughs> प्रश्न 26 हो गया। प्रश्न 27 को देखते हैं, भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष में शुरू किया गया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन 1942, ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। आप प्रश्न 28, जहरीली गैसों को खत्म करने के लिए उत्प्रेरक रूपांतरण में निम्नलिखित में से किस धातु का उपयोग उत्प्रेरक के रूप में किया जाता है? ऑप्शन सी रोडियम इसका सही उत्तर हो जाएगा। प्रश्न 29, ग्रेफाइट और हीरा मूलतः खाली स्थान के परमाणु से बने हैं। ऑप्शन बी कार्बन इसका सही उत्तर है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न 30 यहाँ पर है, शासक राजवंश संगमा सालुव उलूप किससे संबंधित थे? ऑप्शन सी विजयनगर से संबंधित थे, इसका सही उत्तर हो जाएगा। जैन दर्शन के संबंध में निम्नलिखित कथन पर विचार करें। प्रश्न 31, यहाँ पर दो कथन दिए गए हैं। पहला कथन, जैन दर्शन दो मुख्य सिद्धांत के इर्द गिर्द घूमता है, अर्थात अनेकांतवाद और स्यादवाद। सही। कथन दो, अनेकांतवाद के अनुसार प्रत्येक प्राणी में कई गुण होते हैं। वह स्थायी गुण जो किसी वस्तु की प्रकृति का निर्माण करता है वह गुण कहलाता है। यह कथन भी सही है, इसलिए इसका ऑप्शन सी कथन एक और दो दोनों सही है। <clears throat> प्रश्न बत्तीस, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सही विकल्प का चुनाव करें। पहला कथन दिया गया है, पृथ्वी की सतह पैराबैंगनी विकिरण के रूप में ऊष्मा को पुनः उत्सर्जित करती है। यह कथन गलत है दोस्तों। कथन दो देखते हैं, बादल और गैसें आने वाले सौर विकिरण का लगभग एक चौथाई को प्रतिबिंबित करते हैं। यह कथन सही है, इसलिए हमारा ऑप्शन बी कथन केवल दो सही है, यह उत्तर हो जाएगा। करंट से फिर क्वेश्चन आया, गरबा नृत्य जिसे यूनेस्को की मानवता की अभूतपूर्व संस्कृति विरासत की सूची में शामिल किया गया वह राज्य है गुजरात। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखते हैं चौंतीस, नाम मात्र जीडीपी क्या है? तो नाम मात्र जीडीपी का उत्तर हो जाएगा जीडीपी का मूल्यांकन मौजूदा बाजार के कीमत पर किया जाता है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। प्रश्न पैंतीस है, भारत के उपराष्ट्रपति के संबंध में निम्नलिखित कथन पर विचार करें। तो पहला बोला गया है यह राज्य का राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है, सही है। दूसरा कथन है यह संसद के दोनों सदन के सदस्यों से बने एक निर्वाचक मंडल के सदस्य द्वारा चुना जाता है, यह कथन भी सही है। प्रश्न पैंतीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, कथन एक और दो दोनों सही है। प्रश्न छत्तीस है, पानीपत का तीसरा युद्ध कब हुआ? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी सत्रह सौ इकसठ। प्रश्न सैंतीस है, निम्नलिखित कथन पर विचार करें और नीचे दिए गए सही विकल्प को चुनें। पहला है, पानी में बड़ी मात्रा में पोषक तत्वों की उपस्थिति प्लवन शैवाल की अत्यधिक वृद्धि का कारण बनती है, जिसे शैवाल प्रस्फुटन कहते हैं, जो कि सही है। <coughs> शैवाल प्रस्फुटन पानी की गुणवत्ता और मछली मृत्यु दर में गिरावट का कारण बनता है, जबकि यह गलत है। मछली के मृत्यु दर में ना कि गिरावट बल्कि ये वृद्धि का कारण बनता है। ऑप्शन ए डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। कथन एक और कथन दो दोनों सही हैं। प्रश्न अड़तीस, प्रायद्वीप पठार के बारे में बोला गया है। निम्नलिखित कथन पर पढ़ें और विचार करें। पहला है, निम्न नदी के मैदानों से 150 मीटर ऊंचाई से 600 से 900 मीटर की ऊंचाई तक उठने वाला अनियमित त्रिभुज प्रायद्वीपीय पठार के रूप में जाना जाता है, सही है। कथन दो है, उत्तर पश्चिम में निम्न दिल्ली पर्वतमाला, पूर्व में राजमहल की पहाड़ियाँ, पश्चिम में गिर पर्वतमाला और दक्षिण में कार्डमम पहाड़ियाँ प्रायद्वीप की बाहरी सीमा बनाती है। ऑप्शन सी कथन एक और दो दोनों सही है। प्रश्न उनतालीस देखते हैं, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सी I S F के महानिदेशक के रूप में नियुक्त होने वाली पहली महिला अधिकारी कौन है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए नीना सिंह, जबकि यहाँ पर हिंदी में नैना सिंह लिया गया है दोस्तों, इसका ऑप्शन ए हो जाएगा नीना सिंह। प्रश्न चालीस है, बौद्ध दर्शन के विशेषता के संबंध में निम्नलिखित कथन पर विचार करें। पहला है, बौद्ध दर्शन एक बीज गौतम बुद्ध की शिक्षाओं से ही मिलता है।
सही है। कथन दूसरा है, बुद्ध ने हमेशा दार्शनिक समस्याओं में उलझने के बजाय मानवीय कष्ट के मुक्ति के लिए नैतिक जीवन पर जीने पर जोर दिया गया है। इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, केवल एक और दो दोनों सही हैं। प्रश्न इक्यालीस, लक्षद्वीप द्वीप समूह के निम्नलिखित कथन पर विचार करें। पहला कथन है, द्वीप का समूह छोटे मूंगा द्वीपों से बना होता है। दूसरा कथन है, पहले इन्हें लेक दीव, मिनिकाय और आमिन दीव के नाम से जाना जाता था। तीसरा है, तमिलनाडु के कोरोमंडल तट के निकट स्थित द्वीप समूह है। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, केवल एक और दो सही हैं, जबकि यह तमिलनाडु के कोरोमंडल तट के निकट स्थित नहीं है दोस्तों, यह केरल के आसपास के निकट समूह के द्वीपों के समूह है। प्रश्न बयालीस करंट का क्वेश्चन है, जापान ओपन 2023 पुरुष एकल का खिताब किस बैडमिंटन खिलाड़ी ने जीता है? ऑप्शन सी विक्टर एक्जेलसन ने जीता है। तिरालीस नंबर का प्रश्न है भारतीय रेगिस्तान के बारे में, कौन से कथन सही है ये पूछा गया है। पहला कथन, भारतीय रेगिस्तान अरावली पहाड़ी के पश्चिमी किनारों पर है। ऑप्शन बी है, इस क्षेत्र में प्रतिवर्ष 150 मिलीमीटर से बहुत कम वर्षा होती है। ऑप्शन सी है, लूनी इस क्षेत्र की एकमात्र बड़ी नदी है। ऑप्शन डी उक्त सभी। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी उक्त सभी लिया गया है। प्रश्न चौवालीस है, निम्नलिखित में से किस हार्मोन का प्रयोग गलत तरीके से जानवरों की दुग्ध उत्पादन बढ़ाने, सब्जियों में जैसे कद्दू, तरबूज आदि का आकार बढ़ाने के लिए किया जाता है? तो इस प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन बी ऑक्सीटोसिन। प्रश्न पैंतालीस है, मध्य भारत की मीनारों के बारे में विचार करें। पहला है, तेरहवीं शताब्दी में निर्मित कुतुब मीनार 180 फीट ऊंची पतली मीनार है जो पांच मंजिल में विभाजित है। कथन दूसरा है, पंद्रहवीं शताब्दी में निर्मित चांद मीनार 210 फीट ऊंची एक पतली मीनार है जो चार मंजिलों से विभाजित है। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी केवल दो सही है। प्रश्न छियालीस है, राष्ट्रीय आय के बारे में। इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी राष्ट्रीय आय बराबर बाजार मूल्य पर एनएनपी माइनस अप्रत्यक्ष कर माइनस सब्सिडी, इसका सही उत्तर लिया गया है। सैंतीसवां नंबर का, सैंतालीस नंबर का प्रश्न यहाँ पर देख रहे हैं, देवप्रयाग और अलकनंदा नदी के संगम पर स्थित है? तो यह भागीरथी नदी के संगम पर स्थित है। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। प्रश्न अड़तालीस है, इसरो के चंद्रयान तीन के बारे में बताइए। तो पहला कथन है, चंद्रयान तीन एक छोर से दूसरे छोर पर सुरक्षित रूप से उतरने और चंद्रमा के तल पर घूमने के लिए क्षमता का प्रदर्शन करने के लिए चंद्रयान टू का अनुवर्ती था। दूसरा है, इसे प्रक्षेपास्त्र एल वी एम थ्री द्वारा प्रक्षेपित किया गया था। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। उनचास नंबर का प्रश्न है, मध्ययुगीन भारत के संदर्भ में S A R A I S शब्द सरायस का अर्थ है। इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, सरायस एक स्थान जिसका उद्देश्य भारतीय और विदेशी यात्री, तीर्थयात्री, व्यापारियों आदि का अस्थायी आवास प्रदान करता था। प्रश्न तीन है, निम्नलिखित में से कौन सी स्वतंत्र भारत की पहली बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है? ऑप्शन बी दामोदर घाटी परियोजना इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों। ये हमारा इंडिया जीएस का टोटल पचास क्वेश्चन का सॉल्यूशन था, जो कि यह एक सेट डी को सॉल्व किया गया है। इसका अगले पार्ट में हम सी जी जी एस को सॉल्व करेंगे। दोस्तों हमारे साथ बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। धन्यवाद।